आज तेल पर बात होगी। मैं बहुत सारे मुहावरे सुना सकता हूं गुरु आपको, तेल देखो तेल की धार देखो, पर जब भी तेल पर मुझे कोई मुहावरा याद आता है तो उससे पहले तेल के दाम याद आ जाते हैं, वो सारे प्रदर्शन याद आ जाते हैं जो तेल के महंगे और सस्ते होने को लेकर तमाम राजनीतिक दलों ने किए। वो जो आज विपक्ष में हैं और उनसे भी पहले वो जो कभी विपक्ष में थे और सत्ता में आने की हसरत लिए कितने ही हसीन वादे किया करते थे। रूस से सस्ता तेल लेने के लिए नरेंद्र मोदी सरकार की तारीफ भारत में ही नहीं हुई थी, पाकिस्तान में भी हुई थी। याद करिए इमरान खान के वो भाषण, तब वो प्रधानमंत्री थे और कहते थे, देखिए कैसे पीएम मोदी अमेरिका को भी साध रहे हैं और रूस से सस्ता तेल भी ले रहे हैं। ये बात अपनी जगह है कि बड़े दिनों से भारत में पेट्रोल डीजल के दाम नहीं बढ़े, पर जनता जानना तो चाहती है कि अगर वाकई हमें तेल सस्ता मिल रहा है तो ग्राहक के लिए दाम कब कम होंगे। और दूसरी बड़ी समस्या अंतर्राष्ट्रीय मंचों की है। यूरोप की तरफ से भारत पर लगातार उंगली उठाई जा रही है। हमारे विदेश मंत्री डॉक्टर जयशंकर बार-बार इन उंगलियों को मरोड़ रहे हैं, पर इस मौके का इस्तेमाल हमें लगा कि भारत की oil economy को समझने के लिए किया जा सकता है और जियोपॉलिटिक्स, दुनिया भर की नेतागिरी, राजनीति में उसके रोल के लिए भी। और यही काम होगा आज दिन की बड़ी खबर में। नमस्कार, सौरभ द्विवेदी नाम है हमारा और आप देखना शुरू कर चुके हैं Lallantop Show. असल में यूक्रेन पर रूसी आक्रमण के बाद से भारत रूस के कच्चे तेल का बड़ा खरीदार बन गया। भारत की रिफाइनरी पहले भारी छूट पर कच्चा तेल खरीदते हैं, फिर यूरोप में रिफाइंड ईंधन बेचते हैं, यानी मुनाफा ही मुनाफा है। तो मसला है क्या? मसला ये है कि ये यूरोपीय संघ या EU, इसने रूस के कच्चे तेल पर अब काफ़ी हद तक रोक लगा दी है। हालांकि यूरोपीय संघ के प्रतिबंधों के बाद भी व्यापार करना कानूनी है, लेकिन इस व्यापार की आलोचना भी हो रही है। जो लोग रूस पर और कठोर प्रतिबंध देखना चाहते हैं, उनका तर्क है कि तेल की बिक्री रूस के रेवेन्यू का बड़ा हिस्सा है और इस राजस्व से वो यूक्रेन में अपनी लड़ाई को फंड कर रहा है। इसी संदर्भ में यूरोपीय संघ के उच्च प्रतिनिधि जोसेप बोरेल ने फाइनेंशियल टाइम्स को बताया था कि EU जानता है कि भारतीय रिफाइनर्स बड़ी बड़ी मात्रा में भारी मात्रा में रूस से कच्चा तेल खरीद रहे हैं। उन्होंने कहा, अगर यूरोप में आने वाले डीजल या गैसोलीन का उत्पादन रूसी तेल से किया जा रहा है तो ये निश्चित रूप से प्रतिबंधों का उल्लंघन है और सदस्य देशों को इसके लिए कुछ करना ही होगा। जोसेप बोरेल के जवाब में विदेश मंत्री S Jaishankar ने उन्हें यूरोपीय संघ परिषद के नियमों को देखने की सलाह दी।
Is that, uh, if Russian crude is substantially transformed in a third country, then it's not treated as Russian anymore. I would urge you to look at Council Regulation 833/2014.
Brussels में ट्रेड टेक्नोलॉजी टॉक्स में बोरेल ने जयशंकर से मुलाकात की, लेकिन वो उसके बाद वाली प्रेस कॉन्फ्रेंस में मौजूद नहीं थे। उनकी जगह यूरोपीय संघ के कार्यकारी उपाध्यक्ष मार्गरेट वेस्टगेट थे। उनका लहजा फ्रेंडली था। उनका कहना था कि प्रतिबंधों के कानूनी आधार के बारे में कोई संदेह नहीं, EU और भारत दोस्तों की तरह बात करेंगे, ना कि उंगलियां दिखाकर।
इस बातचीत ने एक बार फिर भारत की oil economy पर चर्चा छेड़ दी कि हम कितना तेल खरीद रहे हैं, किस दाम पर खरीद रहे हैं और फिर उसका कर क्या रहे। अगर वाकई कोई फायदा हो रहा तो वो जनता तक पहुंच रहा या नहीं। आइए एक एक कर इन सवालों के जवाब खोजते हैं। अगर ये कहा जाए कि भारत की अर्थव्यवस्था तेल पर निर्भर है तो गलत नहीं होगा। तेल के इस्तेमाल में हम तीसरे नंबर पर हैं, पहला अमेरिका, दूसरा चीन और तीसरा भारत। हम हर रोज़ 50 लाख बैरल से ज़्यादा तेल का उपभोग करते हैं। एक बैरल में होते हैं एक सौ अट्ठावन लीटर। आप पूछ सकते हैं कि भैया ये कैसा अजीब माप हुआ, लेकिन सिस्टम यही है कि तेल की खरीद बिक्री के वक्त बैरल में मात्रा बताई जाए। तो ये जो 50 लाख बैरल तेल आता है उसका इस्तेमाल कैसा होता है? प्रमुख रूप से ट्रांसपोर्ट सेक्टर में होता है। ये जो हम कारें चलाते हैं, जो ट्रकों पे लद के हमारा सामान जाता है। अब दिक्कत यह है कि हमारे पास तेल के भंडार तो ज़्यादा है नहीं, इसलिए हम आयात पर, इंपोर्ट पर निर्भर हैं। तेल के भंडार उत्तर दक्षिण अमेरिका, रूस, खाड़ी देशों में, और हमारी फेवरेट दुकान है खाड़ी देश, क्योंकि हमारी रिफाइनरीज यहीं से आने वाले तेल के लिए कॉन्फ़िगर की गई हैं, बनाई गई हैं। ऐसा नहीं है कि कहीं और का तेल हम नहीं खपा सकते, बिल्कुल खपा सकते हैं, लेकिन खाड़ी का तेल मुफीद रहता है। एक और बात, बीते दशकों में भारत ने भारी भरकम निवेश से बड़ी बड़ी रिफाइनरीज बनाई हैं। ये सब मिलकर इतना तेल प्रोसेस कर सकती हैं कि हमारी ज़रूरत पूरी होने के बाद भी बहुत बड़ी मात्रा बच जाती है, और यहीं से स्कोप पैदा होता है एक्सपोर्ट का, निर्यात का। आपको जानकर ये हैरानी हो शायद कि ऐसे बहुत से देश हैं जिनसे हम कच्चा तेल खरीदते हैं, रिफाइन करके पेट्रोल डीजल वगैरह बनाते हैं और फिर उन्हीं देशों को बेच देते हैं। इसमें कई खाड़ी देश भी शामिल हैं। थोड़ा बहुत निर्यात यूरोप को भी होता है। जब से रूस ने यूक्रेन पर आक्रमण किया तब से हमारा यूरोप को एक्सपोर्ट बेतहाशा बढ़ गया है। इसकी वजह है क्योंकि रूसी हमले का पूरी दुनिया, खासकर पश्चिम ने भारी विरोध किया। अमेरिका और European Union सीधे सीधे यूक्रेन के साथ खड़े नजर आए। उन्होंने रूस पर आर्थिक प्रतिबंध लगाने की शुरुआत की। इरादा ये कि इससे रूस की कमाई घटेगी और वो युद्ध से पीछे हट जाएगा। ये प्रतिबंध कई चरणों में लगाए गए। दिसंबर 2022 में EU ने रूस पर छठी बार नए प्रतिबंधों का ऐलान किया, जिसमें रूस के कच्चे तेल पर पाबंदी लगाई गई, यानी यूरोप के देश रूस से कच्चा तेल नहीं खरीद सकते थे। 5 फरवरी 2023 को EU एक कदम आगे बढ़ गया। इसमें रूस के रिफाइंड oil और पेट्रोलियम उत्पादों पर भी बैन लगा दिया गया। अमेरिका और EU के प्रतिबंधों से रूस को झटका लगा। युद्ध से पहले तक रूस EU के देशों में सबसे ज्यादा कच्चा तेल भेजता था। जनवरी 2022 में यह आंकड़ा इकतीस फीसदी का था। दूसरे नंबर पर अमेरिका था तेरह फीसदी शेयर के साथ। युद्ध के बाद स्थिति बदल गई। सब जानते थे कि न रूस बिना तेल निर्यात किए रह सकता है और न ही यूरोप बिना रूसी तेल के खुश रहेगा। इसीलिए एक बीच का रास्ता निकाला गया। रूस ने चीन और भारत को तेल बेचना शुरू किया। भारत के रूस से पुराने संबंध थे ही। फिर अमेरिका और दूसरे पश्चिमी देशों ने नाक भौं सिकोड़ी, लेकिन भारत पर आर्थिक प्रतिबंध टाइप कार्रवाई नहीं की। रूस से भारत पहले भी तेल खरीदता था, लेकिन उतना ज्यादा नहीं। इसकी वजह थी रूस से तेल भारत लाने का खर्च और समय। और इस पर ऊर्जा विशेषज्ञ नरेंद्र तनेजा से हमने बात की तो बताया गया कि रूस से तेल भारत आने में 27 दिन का वक्त लग जाता था। इसमें खर्च ज़्यादा होता है और यही वजह थी कि हम रूस से कुल आयात का दो फीसदी तेल भी नहीं लेते थे।
ये बढ़ गया है। इसका कारण सिर्फ ये नहीं कि भारत रूस का दोस्त है। सीन ये है कि जब दो देश तेल का व्यापार करते हैं तो उसमें उसकी शिपिंग कॉस्ट यानी ढुलाई की लागत, रास्ते में दुर्घटना होने पर उसका बीमा वगैरह भी जुड़ता है। इसमें होने वाला खर्च दोनों पार्टियां मिलकर उठाती हैं। मगर रूस जो तेल भारत को भेज रहा है उसके बीमा और शिपिंग कॉस्ट में रूस हमें छूट दे रहा है। इस सस्ते तेल से बदला क्या क्या ये जानते हैं।
करिए। ये सिंपल अर्थशास्त्र होता है। अर्थशास्त्र ये था कि भाई अब जब रूस ने डिस्काउंट देना शुरू करा और अच्छा डिस्काउंट देना शुरू किया, जो हमारी रिफाइनरीज हैं भारत के अंदर, तमाम रिफाइनरी सरकारी हैं और हमारे यहाँ प्राइवेट भी हैं। हमारी जामनगर गुजरात के अंदर दो बड़ी बड़ी प्राइवेट रिफाइनरी है, एक रिलायंस चलाता है, दूसरा Nayara करके, उसका नाम पहले एस्सार oil होता था। बठिंडा में भी एक रिफाइनरी है जो आधी सरकारी है आधी प्राइवेट है। और भी इस तरह से हमारे कई वेंचर्स हैं। उन्होंने तय किया कि भाई हम रूस से सस्ता तेल लेते हैं, अगर वो सस्ता हमको देता है, हमने रूस से तेल मंगाना शुरू कर दिया। तो आज की तारीख में जो है हम जो है तीस फीसदी से ज्यादा तेल जो है वो रूस से मंगा रहे हैं। कारण उसका सीधा सही है, अब भारत को कोई यूक्रेन से लेना देना नहीं, हमारा ऐसा नहीं कि रूस से अपार प्रेम एक जागृत हो गया, ऐसा कुछ भी नहीं है। अर्थशास्त्र है, सस्ता दे रहे हैं, हमको ले रहे हैं। अब दूसरी बात ये थी कि उन्होंने, हमने कहा कि हमें आपके यहाँ से लाने में दिक्कत होती है, उन्होंने पेशकश की हम आपके बंदरगाहों पे डिलीवर कर देंगे, आपके घर पे डिलीवर कर देंगे, आपकी जहाँ रिफाइनरी है वहां उसको लेके आ जाएंगे। तो लिहाजा जहाज की बीमा वगैरह जब उसकी जो सारी जो बात होती है वो भी उन्होंने जो है कहा हम उसको काफी हद तक इसको हम देख लेंगे। कुछ हम लोगों ने देखा, कुछ उन्होंने देखा, तो लिहाजा हम इस तेल को मंगाने लगे।
पर इसमें एक पेच है। 2022 के मध्य में जयशंकर पश्चिम को बता रहे थे कि भारत रूसी तेल का केवल एक फीसदी आयात करता है, पर साल के अंत तक हम कुल रूसी तेल का तीस फीसदी आयात करने लगे। और इसका फायदा किसे मिला? पब्लिक सेक्टर की तेल रिफाइनरी मसलन भारत पेट्रोलियम या इंडियन oil कच्चे तेल से बने उत्पाद यानी पेट्रोल डीजल निर्यात नहीं कर सकते। वहीं निजी रिफाइनरीज पर ऐसा कोई प्रतिबंध नहीं है, उन्हें सिर्फ पैंसठ हज़ार पेट्रोल पंप्स में से दस हज़ार में तेल की सप्लाई देने की बाध्यता है। उसके बाद वो चाहे जहां तेल बेच सकती हैं। रूस यूक्रेन जंग से पहले रिलायंस और नायरा जैसी निजी रिफाइनरीज को इंटरनेशनल मार्केट में कच्चा तेल खरीदना पड़ता था, जो कि रूसी तेल की तुलना में महंगा था। अब ये दोनों रिफाइनरी रियायती दरों पर रूस से तेल आयात करती हैं और विदेश में माल बेचकर भयानक मुनाफा कमाती हैं। नायरा गुजरात में स्थित है, लेकिन अब प्रत्यक्ष रूप से कंपनी का स्वामित्व प्रमुख रूसी तेल कंपनी रॉसनेफ्ट के पास है। रॉसनेफ्ट ने 2017 में रुइया समूह से एस्सार रिफाइनरी को करीब 105 करोड़ रुपए में खरीद लिया था। एक्सपर्ट्स इस बात को भी रेखांकित करते हैं कि रिलायंस का पहले से ही रूसी कंपनियों से अच्छा संपर्क है। इसलिए पूछा जा रहा है कि रूसी तेल वास्तव में किसके लिए सस्ता है और इसका फायदा आम लोगों या भारत के खजाने को हो भी रहा है। सुनिए एक्सपर्ट्स की राय।
2022 पिछले साल के बीच में रूस जो कच्चे तेल निर्यात कर रहे थे, भारतवर्ष सिर्फ एक फीसदी रूस से हम आयात कर रहे थे। साल जब खत्म हो गया, हम तीस फीसदी तेल पूरा जो रूस से जितने कच्चे तेल आप निर्यात कर रहे हैं उसका तीस फीसदी भारतवर्ष में आ रहे हैं।
और इसका फायदा निजी कंपनी जो कच्चे तेल को रिफाइन करते हैं, ये इनको मिल रहा है। ये भारत सरकार का कंपनी जैसे Indian oil corporation, Bharat petroleum, Hindustan petroleum, इनको फायदा नहीं मिल रहा कुछ। सारे फायदा मिल रहे रिलायंस इंडस्ट्रीज लिमिटेड और एक और कंपनी है नायरा, जिसके साथ रूस के साथ एक काफी घनिष्ठ एक व्यावसायिक, एक व्यापारिक संपर्क है। रिलायंस क्या करते हैं, विदेश से आयात करते हैं और वो कच्चे तेल को रिफाइन करके उसमें से पेट्रोल बनाते हैं, डीजल बनाते हैं और भी अलग-अलग पेट्रोलियम पदार्थ बना के इसको विदेश में निर्यात कर देते हैं और फायदा उनका मिल रहा है। तो देखिए, ये जो कच्चे तेल हम रूस से ला रहे हैं, रूस का तो फायदा हो रहा है क्योंकि रूस का तेल पश्चिमी देश खरीदने के लिए तैयार नहीं है। यूक्रेन का युद्ध के बाद ये हुआ। मगर भारतवर्ष का जो फायदा मिल रहा है भारत सरकार को और भारतवर्ष के नागरिक को नहीं मिल रहा है, क्योंकि अभी भी हमारे देश में पेट्रोल का दाम, डीजल का दाम, रसोई गैस का दाम, सब कुछ जहां था ना उससे भी ज्यादा बढ़ गया। आप किसी जो गाड़ी चलाते हैं, स्कूटर चलाते हैं, किसी गृहिणी से बात कर, गृहिणी से बात करिए, आसमान छू गया। मतलब ये जो विदेश से हम कच्चे तेल ला रहे हैं कम कीमत में, इसका फायदा हमारे देश का नागरिक को नहीं मिल रहा है, मगर रिलायंस कंपनी को मिल रहा है। और सबसे आश्चर्य हो गया कि हम लोग जो भारतवर्ष, जो रूस से जो हम आयात कर रहे हैं कच्चे तेल, लगभग अस्सी तिरासी मिलियन, यानी कि आठ दशमलव तीन या आठ दशमलव आठ करोड़ बैरल जो हम आयात कर रहे हैं रूस से, ये कंपनी कर रही है। ये कंपनी जिसका नाम लोग पहले नहीं सुना था, किसी को मालूम नहीं है इसका मालिक कौन है। तो ये हमारे कच्चे तेल का जो अर्थव्यवस्था है, इसमें बहुत कुछ जो छुपा हुआ है।
जो बात ठाकुरता कह रहे हैं वैसे ही आरोप विपक्ष ने भी लगाए। टीएमसी सांसद जवाहर सरकार ने एक लेख लिखकर सरकार को घेरने की कोशिश की। हुआ यह कि तमाम विरोधों के बावजूद भारत ने रूस से तेल खरीदना जारी रखा। सस्ता तेल भारत के लिए नेमत साबित हुआ। भारतीय रिफाइनरियों ने रूस के कच्चे तेल को पेट्रोल डीजल बनाकर बाहर भेजना शुरू किया और मजे की बात यह कि इसे खरीदने वालों में सबसे आगे यूरोप ही रहा। एनालिस्ट फर्म केपलर की रिपोर्ट के मुताबिक भारत अप्रैल में यूरोप को रिफाइंड ईंधन भेजने वाला सबसे बड़ा देश बन गया। इस रिपोर्ट के बाद यूरोप के साथ साथ रूसी ऑयल रिफाइनरी कंपनियों के लिए मुश्किल पैदा हो गई, क्योंकि रिफाइनिंग के गेम में भारत ने बढ़त बना ली।
यूरोपीय देशों के लिए भारत मददगार बना, जिसका फायदा भारत को भी मिला। अब यूरोपीय देशों के बदलते सुरों ने तेल के बाजार को एक बार फिर गर्म कर दिया है। लेकिन European Union के इन बयानों की वजह क्या है, ये हमने जानने की कोशिश की एक बार फिर से विद्वानों से।
पश्चिम के देश हैं, जो विकसित अमीर देश हैं यूरोप में और अमेरिका में, इनका ये मानना है कि जो भी ये कहें, जो भी ये करें, पूरी दुनिया को उसका पालन करना चाहिए। अब भारत का ये है कि ये कोई यूनाइटेड नेशन संयुक्त राष्ट्र संघ ने तो ये प्रतिबंध लगाए नहीं है, ये तो आप लोगों ने लगा दिए, जिनको जी सेवन कंट्रीज बोलते हैं, जो धनी देश हैं। अब वो धनी देशों ने लगाए हैं, आप लगाइए, आपका अधिकार है, आप करिए, हमें उससे क्या लेना देना। हमने तो कोई नहीं लगाए ना, कोई यूनाइटेड नेशंस ने तो नहीं लगाए, तो आपने लगाए हैं तो हम मंगाए ना मंगाए, ये हमारा अधिकार है, हमारा प्रेरोगेटिव है। तो यही बात जो है उठ के आती है। वो बार बार कहते हैं आप रूसी तेल क्यों मंगाते हैं। हमारा जवाब सीधा सा है, ये क्योंकि अर्थशास्त्र अच्छा है, आप हमको सस्ता तेल दे दीजिए, हम आपसे ले लेंगे। अमेरिका हमको सस्ता तेल दे दे, उसी दाम पे अमेरिका से और ले लेंगे हम। यूरोप के देश दे सकते हैं, हम उनसे भी ले लेंगे। अर्थशास्त्र, economics, it's all about economics, it's not about love for any country. तो ये चीज हमने समझाने की कोशिश करी। लेकिन जो पश्चिमी देश है, उनकी जो एक एरोगेंस है, उनका जो एक घमंड आप जिसको बोलिए, उनका ये सोचना कि हम ऐसा कर रहे हैं और आप तो विकासशील देश हैं, उनकी नजर में तो हम गरीब देश हैं, आप हमारी बात क्यों नहीं मानते? अरे भैया आप कर रहे हैं, आप करिए ना, आपको हम रोक रहे हैं क्या? हमने तो नहीं रोका, हमने तो कोई टीका टिप्पणी नहीं करी। लेकिन आप ये सोचे, चूंकि आप धनी हैं, क्योंकि आप अमेरिका हैं, क्योंकि आप जर्मनी हैं, क्योंकि आप फ्रांस हैं, क्योंकि आप ब्रिटेन हैं, तो आप जो करेंगे हम आपके सामने बिल्कुल जो है दंडवत हो जाएंगे। ऐसा नहीं होता।
Uh, नहीं, ये एक तरीके का मिसनोमर है कि यूरोप सिर्फ भारत से तेल खरीद रहा है, और ऐसा भी ये भी मिसनोमर है कि हिंदुस्तान सिर्फ यूरोप को ही तेल बेच रहा है। ये सब मिसनोमर्स हैं। परसेंटेज में अगर आप जाएंगे तो आप देखेंगे कि हिंदुस्तान ने काफी सारा जो तेल है जो अभी बेचा है, जो रिफाइंड प्रोडक्ट्स जो बाकी दुनिया में बेचे हैं, उसमें से बहुत बड़ा चंक यूरोप को बेचा है और लेना बंद कर दिया था। अब आप कह रहे हैं कि यूरोप कहीं और से नहीं ले सकता, बिल्कुल ले सकता है और लेगा भी, क्योंकि ये जो oil और एनर्जी का सारा खेल है, ये सारा का सारा खेल ही आप तब हैंडल कर सकते हैं जब आपने अपनी सप्लाईज को अपने डाइवर्सिफाइड रखा हो। बाय the way, China भी सेल करता है यूरोप को, तो केवल हिंदुस्तान ही नहीं करता है, लेकिन हिंदुस्तान की बात बार बार हिंदुस्तान में ज्यादा होती है क्योंकि हिंदुस्तान न्यूट्रल कंट्री है, हिंदुस्तान भारत जो है वो रूस का दोस्त है एटसेट्रा। और आपने कहा और कहाँ से कर सकता है, ठीक है, अगर भारत से नहीं करता तो शायद अजरबैजान, अर्मेनिया, इन कंट्री से ज्यादा करता, तो आपूर्ति तो कहीं ना कहीं से हो जाती, क्योंकि जैसा कि मैंने आपसे कहा कि इस सारी बात को समझने के पीछे लॉजिक ऐसा हमेशा लगाना चाहिए कि असल में इस प्राइस कैप का ऑब्जेक्टिव क्या था। प्राइस कैप का ऑब्जेक्टिव कभी ये था ही नहीं कि रूसी तेल को गायब कर दो। प्राइस कैप का ऑब्जेक्टिव ये था कि रूसी तेल जो है यूरल्स को आप रीराउट करवा सको, मतलब जो पहले यूरोप में जाता था वो कम दामों में कहीं और जाए। तो the price was, the logic was always economic. तो ऐसा नहीं कुछ है कि यूरोप जो है वो डिपेंडेंट है भारत पर, बल्कि uh, मैं कहूँगी कि यूरोप के लिए अभी भी वो चीपर है, क्योंकि uh, मतलब जो करेंसी डिफरेंशिएशन को अगर आप देखें तो यूरोप को भी सूट करता है। तो end of the day it is all about economic logic कि ये जो कंट्रीज इसमें इन्वॉल्व हैं अलावा Russia के, इसमें सब लोग विन विन सिचुएशन में हैं। यहाँ तक कि आप ये समझिए कि जो जो शिपिंग कंपनीज और इंश्योरेंस कंपनीज है ना, जो मतलब जो नॉन वेस्टर्न जो कंपनीज हैं, वो भी बहुत ज्यादा इस बात को मिल्क कर रही हैं, क्योंकि उनको भी पता है कि once in a life time opportunity है कि इस वक्त तो रूस किसी भी तरीके तरीके से या किसी भी प्राइस पे अग्री कर जाएगा उस तेल के एक्सपोर्ट के लिए। तो मैं कहूँगी कि इसमें इस पर्टिकुलर चीज में अगर आप इसको इस एंगल से देखते हैं तो रूस का फायदा नहीं है बहुत ज्यादा, क्योंकि एंड ऑफ द डे रूस को ब्रेक इवन मिलने में मुश्किल हो रही है।
European Union के बयान पर विदेश मंत्री जयशंकर ने पर्याप्त मात्रा में टिंचर दे दिया, लेकिन अगर बात बिगड़ जाती है तो इसका असर क्या होगा?
जापान आयरन ओर प्रोड्यूस नहीं करता है, लेकिन जापान की गाड़ियां दुनिया में बिकती हैं। कल को अगर आयरन ओर हम उन्हें बेचना बंद कर देंगे कि वो बहुत मुनाफा कर रहे हैं, तो ये तो किसी भी देश के लिए मूर्खता होगा कि वो ऐसा कदम उठाए कि हम उनको आयरन ओर देना ही बंद कर दें। भारत के लिए या वर्ल्ड इकोनॉमी, जो मार्केट इकोनॉमी जिस पर West सबसे ज्यादा फोकस करता है, अगर उसमें हमें कुछ मुनाफा हो रहा है बिना उनके sanctions के, बिना उनके बैंकिंग रेगुलेशंस के, बिना उनके डॉलर में ट्रेड किए हुए, तो इसमें विश्व को क्या हानि हो सकती है? ऐसा ही प्रश्न यूएस ट्रेजरी सेक्रेटरी जेनेट येलन से भी पूछा गया था कुछ वीक्स पहले। तो उन्होंने भी कहा था कि जब तक वो सीलिंग के नीचे है हमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। अगर EU अभी ऑब्जेक्ट कर रहा है तो इसका India से ज्यादा रूस से या पूरी दुनिया में जो अभी रूस के प्रति रोष है उससे लेना है, भारत से इसको ज्यादा लेना नहीं है। लेकिन अगर बात बिगड़ी तो इस पर भारत और EU के ट्रेड पर असर होगा। और जिस तरह के हमने कम्बैटिव पोजीशंस लिए हैं vis-a-vis Russia and Russian oil, तो मुझे नहीं लगता है कि European Union को भी कोई प्रॉब्लम होगी या एक लॉन्ग टर्म ये है। लेकिन हो क्या सकता है, पॉसिबिलिटी क्या है कि sanctions अगर, चूंकि हम साठ डॉलर प्रति बैरल के रेट से कम उनसे खरीद रहे हैं। तो हो सकता है कल को ये उसको भी कम कर दें, यानी पचपन कर दें, पचास कर दें, तब प्रॉब्लम खड़ी होगी। अभी तक तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। और जितने भी टीकाकार हैं, इकोनॉमिक कमेंटेटर्स हैं, ब्लूमबर्ग में बहुत क्लियरली सर्गेई लैवरोव ने एक्सेप्ट किया था कि हम उनको बेचते हैं, वो हमसे खरीदते हैं। तो अब तक, लेकिन अगर EU अपना रुख कड़ा करता है, रुख कड़ा अख्तियार करता है, तो भारत को भी सोचना होगा और भारत को और कम्बैटिव होना होगा।
यह था भारत की हालिया oil economy का कच्चा चिट्ठा। कुल जमा बात यह है कि जियोपॉलिटिक्स ने एक मौका पैदा किया है जिसका इस्तेमाल भारत अपने फायदे के लिए कर रहा है। भारत एक संप्रभु राष्ट्र है और उसे क्या व्यापार करना है, किसके साथ करना है, ये सलाह यूरोप या कहीं और से लेने की आवश्यकता नहीं। रही बात अंदरूनी राजनीति की, तो उस पर हम भारतीय आपस में बैठकर चर्चा कर लेंगे कि सस्ते तेल का फायदा किसे और कहाँ दिया जाना है। और जब मैं कह रहा हूँ कि चर्चा कर लेंगे तो यहाँ रेखांकित करना ज़रूरी है कि चर्चा हो भी रही है। अगर विपक्ष लगातार सरकार से इस पर सवाल पूछ रहा है तो यही चर्चा का तरीका है और उम्मीद की जा सकती है कि सरकार भी इस पर खुलकर अपना पक्ष देश के मंचों पर रखेगी। आज का Lallantop Show यहीं समाप्त होता है। अपना और अपनों का ख्याल रखिए। शुभ रात्रि।